Hey guys, welcome to Tech Program Mind. आज की वीडियो में फिर से हम दो जॉब रिक्रूटमेंट का देखने वाले हैं जो कि टेक सिस्टम एंड विप्रो की तरफ से आ रही है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या सिलेक्शन का प्रोसेस होने वाला है, कितनी आपको सैलरी मिलने वाली है, सब कुछ बताने वाला हूँ। और इन दोनों के अप्लाई का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप सिंपल लिंक पर क्लिक करके इसका अप्लाई कर सकते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनियों के लिंक मिलेंगे, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा उनके लिए भी अप्लाई करेगा, अभी भी काफ़ी लिंक एक्टिव है। तो पहले बात करते हैं टेक सिस्टम की off campus drive के बारे में। तो टेक सिस्टम अभी हायरिंग कर दी है, इसका सैलरी भी काफ़ी अच्छा होने वाला है और आप एग्जाम क्रैक करते हो तो। इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको सिक्स लाख का सैलरी मिलने वाला है। एंड जो आपके जॉब का रोल होने वाला है वो ट्रेनी सॉफ्टवेयर इंजीनियर का होने वाला है अगर आपको जॉब मिलती है टेक सिस्टम में तो। एंड इन्होंने यहाँ जॉब की लोकेशन भी मेंशन करा हुआ है, यहाँ दो लोकेशन मेंशन किया गया है, पहला है हैदराबाद एंड सेकंड है बेंगलुरु। आपको किसी भी लोकेशन पर जॉब मिल सकती है, आपके अकॉर्डिंग जो एचआर होगा आपसे पूछेगा आपकी जॉब की लोकेशन के बारे में, आपको जहाँ भी जॉब चाहिए आप उसे बता सकते हो अगर आप एग्जाम क्रैक करते हो तो। बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है टोटल आपके थ्री स्टेज होने वाले हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के। फर्स्ट होगा ऑनलाइन टेस्ट, आप ऑनलाइन टेस्ट क्लियर करते हो then आपको मौका मिलेगा सेकंड राउंड देने का जो कि ग्रुप डिस्कशन होने वाला है। टेस्ट के बाद आपका ग्रुप डिस्कशन भी होने वाला है जो कि स्टेज टू है। एंड आप सेकंड राउंड क्लियर करते हो then आपको मौका मिलेगा लास्ट राउंड देने का जो कि टेक्निकल राउंड होने वाला है, जो कि फाइनल राउंड है। टेक्निकल राउंड क्लियर करते हो then आपको जॉब मिल सकती है टेक सिस्टम में एज अ ट्रेनी इंजीनियर की पोजीशन पे। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आपने बी बी टेक करा है, एम टेक करा है, आप सभी इसके लिए एलिजिबल हो, आप सभी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एंड इन्होंने पर्टिकुलरली ब्रांच ही मेंशन करा हुआ है, आपने C S I T branch से या I S branch से करा है तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो। बात करें बैच के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आप ट्वेंटी ट्वेंटी बैच के हो तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो। एंड आपके एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट होना चाहिए थ्रू आउट, आपने टेंथ कराया, आपने ट्वेल्थ कराया या आपने बी बी टेक कराया तो भी आपके एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट होना चाहिए, जो कि इन्होंने मेंशन करा हुआ है, आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहा होगा। एटलीस्ट आपको सेवेंटी परसेंट होना चाहिए। अगर आपको सेवेंटी परसेंट से वन परसेंट भी कम है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। एंड इन्होंने कुछ स्किल भी मेंशन करा हुआ है जो कि आपके पास होना चाहिए। आपको एटलीस्ट जावा, पाइथन या शीशा में से कोई एक लैंग्वेज आनी चाहिए अगर आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हो तो। बात करें आपके जॉब के रोल के बारे में, आपको जॉब मिलती है टेक सिस्टम में तो आपको काम क्या करना पड़ेगा इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको जॉब मिलती है टेक सिस्टम में तो आपको डिफरेंट टेक्नोलॉजी पे काम करने का मौका मिलने वाला है, जो कि इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। आपको Java, dot net, Python, big data, A W S, Android, I O S, Oracle cloud, आपको किसी पे भी जॉब मिल सकती है। जब भी आप फॉर्म फिलअप करने वाले हो आपको एक कॉलम मिलेगा सर्टिफिकेट का, आपको वहाँ मेंशन करना पड़ेगा आपको सर्टिफिकेट के बारे में, आपके पास कोई सर्टिफिकेट है आपको उसका नाम लिखना पड़ेगा जो कि आपको हेल्प करने वाला है आपकी जॉब की पोजीशन के लिए अगर आपको जॉब मिलती है टेक सिस्टम में तो। एंड एक मेन पॉइंट और, यहाँ दो साल का बॉन्ड भी होने वाला है, इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपका दो साल का सर्विस एग्रीमेंट होगा। एंड अगर आप दो साल से पहले इस बॉन्ड को ब्रेक करते हो तो आपको एक लाख का पेनल्टी पे करना पड़ेगा। अगर आप दो साल से पहले जॉब को छोड़ते हो या फिर सर्विस एग्रीमेंट को ब्रेक करते हो तो आपको एटलीस्ट वन लाख का अमाउंट पे करना पड़ेगा कंपनी को। एंड जो इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की वो नाइन्थ ऑफ अप्रैल है, इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको नाइन्थ ऑफ अप्रैल से पहले इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, अदरवाइज फॉर्म क्लोज हो जाएगा, आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो I hope आपको सबको समझ में आ गया होगा।
अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, आपको नीचे आना है, आपको ये फॉर्म मिलेगा, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी पड़ेगी, वेरीफाई कराइएगा। देन उसके बाद आपका फुल नेम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, देन उसके बाद आपका प्रोजेक्ट, आपने जो भी प्रोजेक्ट बनाया है उसको डिफाइन करिएगा। आपका सर्टिफिकेशन, आपने कोई सर्टिफिकेट करा है किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में like C, C plus plus, Java या पाइथन, आपको जो भी आता हो आप मेंशन करिएगा। मेंशन करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करिएगा। जब भी इसका टेस्ट होने वाला है आपके ईमेल आईडी पे एक टेस्ट का लिंक आने वाला है। जो भी टेस्ट का डेट होगा, जो भी टेस्ट का टाइम होने वाला है, वो आपके ईमेल पर ही बता दिया जाएगा, जो कि उन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। बात करें सेकंड जॉब के बारे में जो कि विप्रो की तरफ से आ रही है, लेकिन उससे पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे दूं कि कल मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जो कि अमेजॉन ऐप Publicis Sapient की off campus drive हो रही है। आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा, उनके लिए अप्लाई करिएगा, काफ़ी लोग एलिजिबल होने वाले हैं। उसके साथ साथ एमडॉक एंड Cisco की भी वीडियो चेक करिएगा, उन दोनों की भी ऑफ कैंपस हो रही है, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा, अप्लाई करिएगा, लिंक आपको मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बात करें विप्रो के बारे में तो विप्रो की off campus drive चल रही है जिसका नाम है D W S D twenty one, that is stand for digital work space service desk. बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, इन्होंने मेंशन करा हुआ है। आपका टेंथ में फिफ्टी परसेंट है, ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट है, या आपने ग्रेजुएशन करा है तो आपका एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट होना चाहिए या फाइव सी जी पी होना चाहिए, तो ही आप इसके एलिजिबल हो पाओगे। बात करें बैच के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आप ट्वेंटी वन बैच के हो तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो, तो ही आप इसे अप्लाई कर सकते हो। एंड आपको कोई गैप नहीं होना चाहिए आपके एजुकेशन पीरियड में जो भी आपने ग्रेजुएशन में करा हुआ है। एंड इन्होंने टेंथ के बाद थ्री ईयर का गैप अलाउ किया गया है, आपको टेंथ के बाद गैप है तो भी आप इसके एलिजिबल हो, तो भी आप इसके अप्लाई कर सकते हो। बात करें डिग्री के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आपने बी कॉम करा है, बी बी ए करा है, बी बी एम करा है, बी एम एस करा है, बी ए करा है या बी एस सी करा है, तो आप सभी इसके एलिजिबल हो, आप सभी इसके अप्लाई कर सकते हो। एंड अगर आपने लास्ट थ्री मंथ में विप्रो के लिए अप्लाई करा है, टेस्ट दिया है, तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। बात करें आपको जॉब के डिस्क्रिप्शन के बारे में, आपको जॉब मिलती है विप्रो में तो आपको काम क्या करना पड़ेगा, इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। आपको ट्रबल शूटिंग पर काम करना पड़ेगा, कस्टमर को कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा, उसको सपोर्ट प्रोवाइड करनी पड़ेगी फ़ोन के जरिए, ईमेल के जरिए, चैट के जरिए, जैसे भी वो आपसे कॉन्टैक्ट करता है। एंड इसके लिए आपकी कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि आपको इंटरनेशनल वॉइस सपोर्ट का काम मिलने वाला है, तो आपकी कम्युनिकेशन डेफिनेटली मैटर करने वाली है। बात करें आपकी सैलरी के बारे में, आपके स्टाइपेंड के बारे में, तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है जो आपका फर्स्ट ईयर का स्टाइपेंड होने वाला है वो फिफ्टीन थाउजेंड का होने वाला है, सेकंड ईयर का सेवनटीन थाउजेंड का एंड थर्ड ईयर का नाइनटीन थाउजेंड का स्टाइपेंड मिलने वाला है, आपको सैलरी मिलने वाली है। एंड इसके साथ साथ थर्टी सिक्स मंथ का बॉन्ड भी होने वाला है, इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। आपका सर्विस एग्रीमेंट होगा थर्टी सिक्स मंथ का, आप विप्रो को ज्वाइन करते हो तो आपको बॉन्ड भी साइन करना पड़ेगा जो कि थर्टी सिक्स मंथ का होने वाला है। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है पहले आपकी स्क्रीनिंग होने वाली है, देन टेक्निकल इंटरव्यू होगा, देन एचआर इंटरव्यू होगा, देन उसके बाद आपको जॉब मिल सकती है विप्रो में अगर आप इंटरव्यू क्लियर करते हो तो। तो आई होप आपको सबको समझ में आ गया होगा। बात करें आपको अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, आपको यहाँ अपना ईमेल एड्रेस डालना पड़ेगा। ईमेल डालिएगा, डालने के बाद नीचे एक ऑप्शन होगा नेक्स्ट वाला, उस पर क्लिक करिएगा। देन उसके बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, नीचे एक ऑप्शन होगा नेक्स्ट वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है। आपने कभी ऑलरेडी पहले कभी अप्लाई करा है विप्रो के लिए तो आपका फॉर्म ऑलरेडी फिलअप होने वाला है। आपने कभी अप्लाई नहीं करा, फर्स्ट टाइम अप्लाई करने वाले हो तो आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। फॉर्म फिलअप करिएगा, फिलअप करने के बाद नीचे एक ऑप्शन होगा अपडेट प्रोफाइल वाला, आपने ऑलरेडी अप्लाई करा हुआ है तो आपको ये ऑप्शन मिलने वाला है, उस पर क्लिक करिएगा। देन उसके बाद एक ऑप्शन होगा सबमिट वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद एक फॉर्म खुलने वाला है, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। फॉर्म फिलअप करेगा, फिलअप करने के बाद एक नीचे एक ऑप्शन होगा सबमिट वाला, उस पर क्लिक करिएगा एंड आपको अप्लाई हो जाएगा। और जब भी इनका इंटरव्यू होने वाला है, आपके मेल पर एक मेल आने वाला है, चेकआउट करिएगा मेल को, जो आपकी टेस्ट की डेट होने वाली है, आपके इंटरव्यू की डेट होने वाली है, आपके मेल पर आने वाली है। एंड इसके अलावा आपको फिर भी कोई डाउट आता है, यहाँ पर एक ऑप्शन होगा एफएक्यू वाला, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा एप्लीकेशन एफएक्यू वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद एक फॉर्म खुलने वाला है, मतलब कि एफएक्यू वाला सेक्शन खुलने वाला है। आपको सारे क्वेश्चन के आंसर यहाँ मिलने वाले हैं। आपको जो भी प्रॉब्लम आती है चेकआउट करेगा, आपको सभी क्वेश्चन के आंसर यहाँ मिल जाएंगे। या इसके अलावा फिर भी कोई डाउट आता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, टेलीग्राम पर भी मैसेज करिएगा, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.